आईए अब आपको बताते हैं कि दरसल इस शराब नीती है क्या जिस पर इतना विवाद छिड़ा हुआ है ग्राफिक्स के जरी आपको नई शराब नीती के बारे में बताते हैं और समझाते हैं कि इस शराब नीती में कौन-कौन से बिंदू ते देखिया 2021 भाई की नई आपकारी नीती दरसल क्या थी इस आपकारी नीती दिली को 32 जोन में बाट रही थी और नई पालिसी में शराब वित्रकों को एक बड़ी चूट दी गई थी क्या है ये चूट ये भी हम आपको बताते हैं ग्राफिक्स के जरी इसमें बार, क्लब और रेस्टोरेंट्स को रात 3 बजे तक ओपन रखने की छूट दी गई थी और इसका ही विरोध किया जा रहा था चट समेत किसी भी जगह पर शराब परोसने की जाज़त भी दिली सरकार की नई शराब नीती दे रही थी इससे पहले खुले में दरसल शराब परोसने पर रोक थी लेकिन नई शराब नीती यानि नई आपकारी नीती के लागू होने के बाद ये रोक जोती वो हटा दी गए थी बार में किसी भी तरह के मनोरंजन का इंतजान जो है वो किया जा सकता था इसको लेकर भी विरोध दर्ज कराये गया खासकर सड़कों पर भी इसको लेकर विरोध हुआ काउंटर पर खुली बोतलों की शेल्फ लाइस पर दरसल कोई पाबंदी नहीं रखी गए थी ये नई आपकारी नीती के बिंदू थे जिनको लेकर विरोध हो रहा था शराब की दुकान के बाहर स्नाच या फिर खाने पीने की जो दुकाने थी उन्हें खोलने की जाज़त नहीं दे गई थी वहीं सरकार किसी भी शराब की दुकान की मालिक नहीं होगी ये भी एक ऐसा बिंदू था बहराल इस पॉलिसी को लेकर देखे विरोध दर्च करा गया पॉलिसी में प्रात्मिक्ता कंज्यूमर की चॉइस और ब्रांट की उपलाबधिता पर फोकस किया गया था ये भी एक बिंदू था इस नई आपकारी नीती का जो कि दिली सरकार की और से लागू की गई थी तो ये तमाम बिंदू ऐसे रहे जिसको लेकर विरोध दर्च किया गया ये आपकारी नीती दिली को 32 जोन में बाच रही थी इसका हमने आप से जिकर किया है कि ये दिली की जो नई आपकारी नीती थी वो थी और नई पॉलिसी में शराब वित्वकों को बड़ी छूट दी गई थी आपकी ये भी कहा गया था कि आप खुले में शराब परोज सकते हैं और इसके साथी तीन बज़े तक का वक्त मकररर किया गया था जब तक ये जो दुकाने हैं बार्ज हैं रेस्टोरेंट्स हैं ये खुल सकते हैं और इसको लेकर बीज़ेपी लगातार विरोध भी कर रही लगाता भारतिय जनता पार्टी और आखिरकार अब आमाद मिपार्टी को दिल्ली सरकार को नई आपकारी निती को वापस लेना पड़ा बिल्कुल अगर देखा जाए तो डिप्टी सियम मनिश सौधिया ने प्रेशवारता करके साफ कर दिया है कि एक अगस्ते जो है पुरानी आपकारी निती दिल्ली में लागोगी क्योंकि जो इनकी नई आपकारी निती थी इसको लेकर लगातार सवाल खड़ा हो रहा था और जो डिल्ली के उप राजिपाल है उन्होंने बड़ा आरोप लगाया कि इसमें धेर सारी खामियां है और सीधे तोर पे कही ने कई सराब माफियां को फाइदा पहुचाने की ए पहुचाए गलत तरीके से जो है जो तेके बंदे थे उनको ठेका दिया गया इधर मनी तरीके से जो घुजरात में घटना घटक है जो नकली सरा मोथ बनी हुई है वहां पे लोगों को इसको बड़े आम हारी पार्टी ने बड़ा मुद्धा बना दिया है और यही बात मनी बीजेपी को कटगरे में खड़ा कर रहे थे लेकिन खुल मिला करके देखा जाए तो एक तारिक से एक अगस्ते जो आज़ा जा सकता है कि दरसल बीजेपी जो लगातार इस नई आपकारी नीतिका विरोध कर रही थी दिली सरकार का विरोध कर रही थी उसके पास तमाम ऐसे बिंदू ते चाहे ब्रश्टाचार का बिंदू आप ले लीजे ब्रश्टाचार का ब्रश्टाचार का मुद्दा हो ये तमाम चीजें ऐसी रही जिसको लेकर बीजेपी जो है लगातार विरोध दर्ज कर आ रही थी ऐसे में सबसे हम चीज है कि यूवाओ को शराब परोस का मुद्धा बीजेपी ने उठाया और सबसे हैं पंजाब के मॉडल की तरज पर सबसे ज्यादा विरोध इसका किया किया है और अब यह पुरानी आपकारी दिति लाग होगी लेकिन मनीशी सौधिया के लिए आने वाला जो समय हो संकट भरा हो सकता है क्योंकि साब तोर पर कि यह सरा माफ्याओं को फाइदा पहुंचाने के लिए सरकार के तरफ से किया गया है तो जब जयांच होगी यह सब सारा जो भी हुआ है यह वनीशी सौधिया के देख रेक में हुआ है तो उनके लिए मुश्गिले बढ़ सकती हैं बिल्कुल राजी भी समझना चाहेंगे आप से कि दिल्ली सरकार की नई आपकारी नीती का विरोध भारती जमता पार्टी लगतार कर रही तो सीधे तोर पर आरोप लगा रही थी कि दरसल युवाओं को बिगारने की एक कोशिश है नई शराब की जो नीती बनाए गया उसकी तरफ ब्रश्टाचार का एक बड़ा कहा जा सकते हैं कि इल्जाम लगाया गया जिसको लेकर हमें शराब से हमादमी पार्टी कहती रही कि ब्रश्टाचार कहीं पर भी नजर नहीं आ सकता है और दिल्ली में खासकर इसे खत्म किया गया है और इसके साथी पंजाब मॉडल का जिक्र भी किया जा रहा था चले तो राजीव का रुख करेंगे इससे पहले आप देख सकते हैं आपको टेलिविजिन स्क्रीन पर हम ग्राफिक्स के जरीए बता रहे हैं कि दिली की आपकारी नीती 2021-22 दरसल क्या थी जिसको लेकर विरोध दर्ज कराए गया बार में किसी भी तरह के मनोरंजन का इंतजाम इसमें किया जा सकता था काउंटर पर खुली बोतल की शेल्फ लाइफ पर कोई पाबंदी नहीं थी शराब की दुकान के बाहर स्नैक से अफर खाने पीने की दुकानों को खोलने की इजाज़त नहीं थी ये तमाम मनोरंजन आपको अंदर ही उपलब्ध हो सकते थी सरकार किसी भी शराब की दुकान की मालिक नहीं होगी ये भी कहा गया लेकिन सबसे हम चीज हमारे साथ हमारे साहियोगी पियूश उकला जोड़ गए है पियूश लगातार आमादमी पार्टी नई आपकारी नीती को हितकारी बताती रही और खासकर राजस्व को बढ़ाने को लेकर लेकिन बीजेपी ने लगातार विरोध किया ये कहतवे कि ये जो नई शराब नीती है ये आपकारी नीती है इससे युवाओं पर गलत असर पड़ेगा, समाज में गलत असर पड़ेगा और सब सेमची इस भरष्टाचार का भी मुद्दा इस पर उठाया गया वीजेपी की ओर से देखे चारूल जहां तक भारती जनता पार्टी ने शुरुवात से ही नई शराब नीती का विरोध किया और लगातार इस विरोध के सर को उलंद भी किया और कई बार तो आपने खुद तस्वीरों में देखा होगा कि भारती जनता पार्टी के जो परदेश अधख्ष थे आदेश गुपता या और जो बड़े निता थे उन्होंने शराब की तमाम दुकानों को सील भी करने की एक कवायत भी की थी लेकिन उन सब के बावजूद इस नई शराब नीती को आम आदमी पार्टी लगातार हितकारी बताती रही लगातार उसने कहा राजस में फायदा हो रहा लेकिन जिस तरह से जो रिकर्ड्स आ रहे हैं जो बाते सामने आई हैं जिस तरह से राजजपाल ने जो उपर बाकी विशे जाच का है और जाच के विशे में सामने आएगा लेकिन अब जिस तरह से दिल्ली सरकार ने यूटर्न लिया है उस पर इस सवाल जाहिर सी बात है खड़ा हो रहा है कि अगर ये शराब नीती इतनी अच्छी थी तो यूटर्न क्यों लिया प्यूश आपने सुना होगा जिपी सियम मनीश सोधिया ने तमाम बाते जिस दौरान कहीं नई आपकारे नीती को वापस लेने के दौरान तो उन्हों ने इस बात का जिक्र भी किया और चीदे तोर पर बीजेपी पर निशानत साथ तुवे कहा कि जिस तरह गुजरात में जहरीली शराब परोसी गए जिस तरह लोगों की मौत भी हुई अगर दिल्ली में भी ऐसी सिती देखने को मिली तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी और यहां तक कहा कि दरसल यह सब बीजेपी का ही प्रपोगेंडा है जो वो दिल्ली में लागू करना चाहती है देखिए उन्होंने जरूर भारती जनता पार्टी पर आरोप लगाया लेकिन इस वक्त तो जो संगीन आरोप है वो संगीन आरोप अगर सीजे तोर पर देखें तो भारती जनता पार्टी मनेश सौदिया चुकि उन्हीं के पास आपकारी विभाग है उन पर भी लगा रही है और जहां तक बात है सी वियाई जाची जिसकी लिए खुद उपरा जिपाल ने संसुती दी है तो निश्चत तोर पर कहीं ना कहीं भारती जनता पार्टी जो शुरुआत से सराबनीती को लेके हमलावर थी उसको और भी जादा बल मिल गया है और जब आम आदमी पार्टी क तरफ से जो यूटर्न लिया गया है उस यूटर्न के बात तो जाहिर सी बात है कि भारती जनता पार्टी ये कहती जरूर नजर आएगी अब कि वो शुरुआत से ही इस सराबनीती के विरोध कर रही थी सराबनीती के खिलाब थी लेकिन दिल्ली सरकार मानने को नहीं तयार बिल्कुल देखे बीजिपी को बैठे बिठा एक और मौका मिल गया है वक्ष मजबूत करने का प्यूश आप बने रही है राजी वाबी बने रही है अब ग्राफिक्स के जरी हम समझाते हैं नई आपकारी नीती जिसको लेकर विरोध जो है वो लगातार हो रहा है ऐसे में व से ज्यादा दुकाने जो है वो बंद कर दी गए थी नई शराब नीती के लागू होने के बाद तमाम शराब कारोबारियों ने सरकार की शराब नीती से दूरी बना ली थी इसके साथ ही दिल्ली में नौ जोन एक्साइस जपार्टमेंट को कर चुके हैं सरेंडर ये हम बता यानि शराब कारोबारियों को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा था यानि जिसको लेकर दिल्ली सरकार लगातार जिक्र कर रही थी के फायदे मंद होगी उससे खुछ शराब कारोबारियों को नुकसान हो रहा था 17 नवंबर को लागू हो गए थी नई शराब नीती हमार में कई ब्रैंट्स को जिस तरह से बैंड किया गया उसके बाद खुद शराब कारों बारियों ने भी दूरी बना ली थी इस नीटी से कि बिल्कुल अगर देखा जाए तो जो सराब माफिया हैं उनको जादा फायदा हुआ है क्योंकि जो इसमें मैटर आ गोटाले का इसमें 144 करोन रूपे घपले का आ रहा है मामला सामने इसी वज़े से उपरा जेपाल ने सीवी आई जाज किसी पार इसकी है और साथ ही अगर देखा जाए तो दिल्ली को 32 जोन में बाटा गया जिसमें है और अब कारी नित में सबसे बड़ा बावाल दिल्ली में तब हुआ जब जो पीने की जो उम्र पचीस साल थी उसको 21 साल जब कर दिया गया इस दिल्ली सरकार की तरफ से तो तमाम वर्ग जो है उसका विरोध किया समाज के तमाम लोगों ने कहा गलत है और भार्ती जंता पार्टी तो उसी समय से विरोध कर रहे थी जब यह एक खरीदने पर एक छूट दी जा रहे थी तो उस समय बाते देंता पार्टी के तमाम देताओं ने इस मुद्वे को उठाया लेकिन जब यह उम्र घटा दिया गया तो बड़ा मुद्दा बन गया तमाम लोगों ने सि सब्सकार की तरफ से इसको लेकर राजपाल उपराजपाल ने जो है किसी पारिस की अब बड़ा मैटर बन गया दिल्ली के नेताओं डिली बीजेपी के नेताओं लगातार प्रोटेस्ट किया और कहीं ने कहीं जब दिल्ली सरकार बैक फूट पर नजर आ रहे थी तो आज इस वार्ता करके मनीश्टी साओधिया ने इसको यूटर्न लिया है सबस्क्रापूर बात देखिए पिछले दिनों जब दिल्ली बीजेपी ने हंगामा किया तो सीधे उस समय के जरिवाल ने जो दिल्ली के मुख्यमंत्री उन्होंने कहा कि बीजेपी और बीजेपी को लो समय संकट वरा हो सकता है इसको लेकर आमारी पार्टी के जो नेता है काफी घबराय हुए है बिल्कुल राजी प्यूश भी हमारे साथ हैं प्यूश देखिए सबसे हैं चीज है कि जब हम बात करते हैं मनीश्ट सोधिया को हमने सुना तो नहोंने गुजरात से कंपारिजन क अलग है यहां एक के साथ एक मुफ्त दी जा रही थी शराब की बोतल और वहाँ पर नशाबंद करने की बात कही जाती है एक ही पार्टी दो अलग-अलग राज्य में अलग-अलग नीती अपना कर चल रही थे और इसको लेकर ही बीजेपी ने लगातार विरोध दर्ज कर आया जिसके बाद दिल्ली सरकार को बैक फूट पर आना पड़ा दिल्ली सरकार के बैक फूट आने पर कई सारे कारण है और जिस तरह से मनीश सौदिया ने आज कहा कि 9500 करोण का राज़त सौ आता और भारती जनता पार्टी ये नहीं चाह रही थी वो चाह रही थी कि दिल्ली में अबैद तार पर शराब बिके और जिस तरह से गुजरात में अबैद तोर पर शराब बिकी और लोगों ने पिया और लोगों की मौत हुई लेकिन हकीकत तो ये है कि दिल्ली में जब नई अबकारी नीती आई और उस अबकारी नीती जो खामिया थी वो उजागर होने लगी तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी उसके बास से लग दर हो जाएगी तो अब धीरे से आम आदमी पार्टी ने यूटर्न लिया है लेकिन यूटर्न ये कितने दिन रहेगा क्या रहेगा कैसे रहेगा और आगे अब आम आदमी पार्टी का क्या स्टैंड होगा ये भी देखना होगा चारुल राजी अभी भी आम आदमी बिल्कुल रखा रहा है तो गुरुवार को ही जो डिप्टिस्टियम बनी सिशोदिया है उन्होंने तमाम अधिकारियों को मैसेज दिलवार दिया कि एक अगस्त्य जो है पुटानी जी जोड़े हैं बीजेपी नेता है हरीश जी लगतार बीजेपी विरोध दर्श करा रही दिल्ली सरकार को यूटर्न लेना पड़ा इस नीती पर देकि घष्टाचार का कभी न कभी तो सामना करना ही पड़ना था और अन्हों कभी होना ही होना था बारती जन्ता पार्टी मिश्ट पर पिछले एक साल से जिस परकार से संगर्श कर रही है आप तब मीडिया उसके घवाँ है जिस परकार से इसके अंदर गोटाला हुआ आज भी मनीश जिसोदिया जी कहने कि पुरानी पॉलिसी लागू करेंगे देकि पुरानी पॉलिसी में यही मनीश जिसोदिया जी कहते थे कि करप्शन होता था तो आपकी चस्टी बै कैसे करेंगे कि पुरानी policy में प्रश्चा चार हुए या नहीं policy में हुआ है policy चाहे नहीं हो चाहे पुरानी हुआ प्रश्चा चार का खेल तो अगर जो हुआ है उसका अंतव होना ही होना है और ये मोदी जी की अश्ची सरकार है नैशल गौवर्मेंट मोदी जी की है उस पे कोई भी नहीं बच सकता इसने करफ्शन किया हो इस बाद समझ लीजे इसलिए पनीश चितोगर जी को समझना पड़ेगा अगर आपके करफ्शन किया जो नदर आ रहा है आप बचली सकते जेल आपके बहुत तूरी पे नहीं है जेल आपको जाना ही पड़ेगा सवाल इस वकर तीन है सवाल ये है कि 25, 10, 12, 21 को जब एक्साइस डिपार्टमेंट ने नोटेस इशू कर दिया कंपणियों के खिलाफ आपने कारवाई क्यों नहीं करी कार्टल कंपनी अलाउड नीटी आपने उसको अलाउड करा ब्लैक्लिस्टिक कंपनी अलाउड नीटी आपने उसको ठेका दिया और कार्टल कंपनी अलाउड नीटी आपने उसको ठेका दिया इन सब पे एक्षिन लेने की बजाए 15 जुलाई को आप 144 करोड़ों पर उन कमडियों दे दे दे, 30 करोड़ों पर MD माफ कर दे, EMD माफ कर दे दे हरीची लेकिन मनीश सोधिया जी का कहना है कि दिल्ली में दरसल BJP गुजरात वाला हाल चाहती है जिस तर अवैद शराब वहाँ पर बिक्ती है लोगों की मौत होती है और इसी तरह गलत तरीके से भारतिये जंता पार्टी दिल्ली में भी शराब बेचना चाहती है मनीश सोध सब्सक्राइब के विदायक सुरेंद्र जी जुड़े हैं सुरेंद्र जी हरीशी हमारे साथ बने हुमें लकतार कह रहे हैं कि मनीश सोधिया जी की जो बॉडी लैंग्विज ती वही दिखा रही थी कि चोरी पकड़ी गई आम आद्मी पार्टी की देखो जी जो बात है हरीशी कह रहे है बात तो ठीक है इसमें तो बहुत बड़ा बरस्ता तार हुआ है और जो इसकी जो ना पूर्ण रूप से जांच होनी चाहिए यह नहीं कि जांच को जो है पूर्शिया वापिज ले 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 हैं और जो परभावित करके या दोनों पार्टियां जो ना मिल जूल के और जो इसको वापी ले जाए या आम तो बड़ा अशर पड़ा है इस तरीके से लोगों अपने बरतन तर बेज दिये यह जो फरी पोलिशी जो लेके आए और जो लोग सरकारी ठेके दे सरकारी ठेके और जो सरकारी करमचारी काम कर रहे थ उसके पाद गली-गली में जो दारू के ठेके खुले हैं उसके पूरा जो राजानी अक्षेतर के लोगों के साथ जो है महिलाओं ने भी इसको वो करना पड़ा है प्रेशान होना पड़ा है इस पोलिशी के तैतर इस पोलिशी के अंदर साब जाहिर तिकरा अशा जो प्राइवेट लोग उसमें भी बड़े-बड़े जो माफिया है दारू के जो हिंदोसान के माफिया जो साथ इंडिया के माफिया है जो यूपी भियार के माफिया है उन माफिया उन यह ठेके लिए जिनकी बड़ी-बड़ी कंपनिया है बड़े-बड़े वो है वो लो अब क्या कहेंगे अब क्योंकि यू टर्न तो ले चुके है दिल्ली सरकार अब आगे बीजेपी क्या करेगी क्योंकि पूरा इल्जाम जो है वो बीजेपी पर लगाने के बाद ही यू टर्न हुआ है चुले हमारे सद्मारे सवयोगी राजीव बने हुए हैं राजीव देखिए लगतार ये कहा जा रहा है और आपने अभी सुना होगा बेज़ुपी नेता साफतोर पर कह रहे थे कि मनीश से सोदिया जी की जो बॉडी लैंग्विश थी वो दिखा रही थी कि चोरी पकड़ी सब्सक्राइब करें तो अगर जिसमें जाच होती है और इसमें जाच में कोई घीरेगा तो मनीश साओधिया इगिरेंगे इस बात को लेकर के दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद के जरिवाल भी चीनती थे हैं क्योंकि उनका बहुत पूराना एक स्टेट्मेंट आया था जब जांच की बात सल रही थी तो कि भारती जंता पार्टी चाहती है कि मनीश साओधिया क के बाद ये पता चलेगा कि किसने किसको कितने का फाइदा पहुचाया है जी बलकुल बहुत शुक्रे राजिव इस तमाम जानकारी के लिए प्यूश आपका भी बहुत शुक्रिया